हेलो साथियों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel study circle 360 में। जी हाँ साथियों, welcome to my YouTube channel study circle 360। जी हाँ साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल के सीरीज में। साथियों हम बता दें, इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको टेक्निकल की क्लासेस लगातार लगाई जा रही है। वो भी कौन सी टेक्निकल की, तो मैं बता दूँ, इलेक्ट्रीशियन फोर्थ सेमेस्टर और electrical engineering के फोर्थ फोर्थ सेमेस्टर के ये हमारे साथी लोगों के लिए स्पेशल क्लास और साथ ही साथ जो U P R B T G two और U P B C L T G two की तैयारी करें उनके लिए भी स्पेशल क्लास लगातार, थ्योरी की क्लास लगातार लगाई जा रही है। तो साथियों हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप, आप इस मेरे पूरी वीडियो को वॉच जरूर कीजिएगा, लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही खास है। और इस वीडियो को टीडीपी का चैप्टर खत्म होने के बाद अब हम स्टार्ट किए हैं power plant. जी हाँ साथियों, मैं बता दूं कि आईटीआई के जो फोर्थ सेमेस्टर में हमारे साथी लोग हैं उनको टीडीपी और power plant की क्लासेस ज़्यादातर नहीं देख, देखने को मिलती हैं। बट मैं बता दूं ये चीज़ें ओनली आपको study circle 360 के चैनल पे ही ओनली प्राप्त हो रही हैं। तो आप लोग भूल ना कीजिए, आप लोग एकदम लगे रहिए हमारे साथ और हम भी आपके साथ लगे हुए हैं और हम आपके साथ अच्छे से अच्छे कंटेंट तैयार करके लेकर आ रहे हैं। तो ये चलते हैं, देखते हैं कि power plant की बेसिक चीज़ें क्या होती हैं, बेसिक वो टॉपिक्स क्या होते हैं, उनके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद हम power plant यानी कि पावर जनरेशन की आगे बढ़ाएंगे, बातों को आगे बढ़ाएंगे। तो चलते हैं, देखते हैं हमारे बेसिक चीज़ें क्या हैं। तो मैं बता दूं, आज हमारी बेसिक चीज़ है विद्युत उत्पादन का कहाँ से क्या होता है। तो विद्युत उत्पादन के लिए हमें ऊर्जा की जरूरत पड़ती है। जी हाँ साथियों, आप लोग सभी लोग जानते हैं कि विद्युत का उत्पादन करने के लिए हमें एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है। तो सबसे पहले हम ये जानना है कि एनर्जी आखिर में होता क्या है। आप सभी लोग जानते होंगे, बार बार एनर्जी पूछा भी जाता है कि what is energy, what do you know about to energy, what is the unit of energy, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। तो पहले, पहले मैं ये बेसिक फंडा क्लियर करना चाहूँगा कि power plant पढ़ने से पहले जो छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं उन पे पहले गहन अध्ययन कर लिया है तो बेहतर होगा, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें जब हम लोग छोड़ देते हैं तो हमें आगे चल के दिक्कतें होती है। तो मैं नहीं चाहूँगा कि मैं अपने study circle 360 के माध्यम से यदि आपको टीच कर रहा हूँ, यदि आपको बता रहा हूँ, तो कोई भी छोटी छोटी चीज़ छूटे। मैं सारी छोटी से छोटी चीज़ों को लेकर चलना चाहूँगा, जो सभी लोग छोड़ देते हैं वो मैं लेके आपके सामने एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। तो आपसे, आप लोगों से आग्रह है कि आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और देखिए कि इस वीडियो में आपको अगर अच्छा लगता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने में हमारी मदद कीजिएगा। तो मैं बता दूं कि विद्युत ऊर्जा, विद्युत का उत्पादन करने के लिए हमें एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है और एनर्जी किसे कहते हैं, कार्य करने की क्षमता को एनर्जी कहते हैं। जी हाँ साथियों, जब क्षमता की बात आएगी तो हम ऊर्जा कहेंगे, जब दर की बात आएगी तो वहाँ पे शक्ति की बात हो जाती है। तो आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज मत कीजिएगा, कार्य करने की दर जब कहेगा तो वहाँ पे आपका होगा पावर, लेकिन यहाँ पे कह रहा है ऊर्जा, तो अभी ओनली ऊर्जा की बात करेंगे।
जो हमारी एनर्जी होती है, एनर्जी की परिभाषा क्या होती है ये पहले हम जानेंगे। तो मैं बता दूं, कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं, क्योंकि बल लगाने से कार्य होता है। जी हाँ, मैं जानता हूँ, आप सभी लोग जानते हैं कि क्योंकि बल लगाने से ही कार्य होता है, इसीलिए बल लगाने की जो क्षमता होती है उसी को ऊर्जा कहा जाता है। जी हाँ, आपके अंदर कितनी क्षमता है उसी क्षमता को, उस कार्य करने की जितनी क्षमता है उसी क्षमता को हम ऊर्जा कहते हैं। समानतः ऊर्जा भौतिक पदार्थ के साथ संचित होती है। जी हाँ साथियों, समानतः जो ऊर्जा होती है भौतिक पदार्थों के साथ संचित होती है, परंतु स्वयं पदार्थ नहीं होता। जी हाँ, पदार्थ में संचित होता है बट स्वयं पदार्थ नहीं होता है ऊर्जा। जब कोई पदार्थ ऊर्जा ग्रहण करता है, जी हाँ साथियों, जब कोई भी बॉडी, कोई भी मटेरियल पदार्थ को ऊर्जा ग्रहण करता है तो उसकी उसकी उत्तेजित या चल अवस्था द्वारा प्रदर्शित होता है। जी हाँ, उसके चलने की, यानी कि आपके अंदर मान लीजिए आपने खाना खाया तो यदि आपने कुछ काम किया, कुछ वर्क किया, तो आपके चलने, आपकी एक्टिविटी से पता चलेगा कि आपके अंदर एनर्जी आया है। तो वही बात करें कि जब कोई पदार्थ ऊर्जा ग्रहण करता है तो उसकी उत्तेजना या उसकी चल अवस्था या उसकी गति ऊर्जा द्वारा प्रकट होता है कि हाँ उसके अंदर एनर्जी ऑब्जर्व हुआ है। फिर मैं बताना चाहूँगा कि ऊर्जा की उपस्थिति को कैसे पता लगाएंगे, तो ऊर्जा की उपस्थिति को दबाव, ऊर्जा की उपस्थिति को कैसे दबाव, स्थिति, ऊष्मा आदि पदार्थों में गुणों द्वारा सूचित किया था। जी हाँ, यदि ऊर्जा की उपस्थिति को आपको पता लगाना है, मान लीजिए आपने खाना खा लिया और आपको पता करना है कि हमारे अंदर ऊर्जा है कि नहीं है, तो आप अगर एक ईंट उठाते हैं, दो ईंट उठाते हैं, या कहीं प्रेशर डालते हैं, या कहीं हीट उत्पन्न कराते हैं किसी भी माध्यम से, तो वो आपको उसकी ऊर्जा की उपस्थिति को दर्शाएगा। जैसे कि मान लीजिए अगर आपने आग जलाया और आग की ऊर्जा को आपको दिखा पता करना है, तो अगर यदि आप पानी गर्म करते हैं तो वहाँ से हीट इंक्रीज होने लगता है पानी से। तो ऐसा आप जान सकते हैं, ऐसी ऐसी सारी गतिविधियाँ करके आप पता लगा सकते हैं कि ऊर्जा की उपस्थिति का ज्ञान कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा, बार बार पूछा भी जाता है ऊर्जा किस प्रकार की राशि है, तो मैं बता दूँ ऊर्जा अदिश राशि है। जी हाँ साथियों, इसमें दिशा दिशा निश्चित नहीं होता है, इसलिए ऊर्जा क्या होता है आपका अदिश राशि होता है। बार बार ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस में पूछे जा सकते हैं। यदि आप लिखित परीक्षाओं में इसे ऑनलाइनर में लिख सकते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा, यही आपके नंबर्स उठाने के बहुत ही बेनिफिट्स होते हैं। तो अब मैं बता दूं कि ऊर्जा एक अदिश राशि है। जी हाँ, और इसके मात्रक जो होते हैं किलोमीटर, अर्ग, जूल, न्यूटन मीटर, ये सारे क्या हैं, ऊर्जा के मात्रक हैं। और ऊर्जा का मात्रक जूल भी होता है, आप लोग परेशान मतलब ध्यान में रख लीजिएगा। और जूल न्यूटन मीटर भी होता है। तो मैं बता दूं हार्स पावर एचपी में होता है और एक किलोमीटर एक किलोग्राम मीटर बराबर नौ दशमलव आठ एक जूल, ये बार बार पूछा जाता है। जी हाँ साथियों, एक किलोग्राम मीटर बराबर कितना होता है, तो मैं बता दूं एक किलोग्राम मीटर बराबर होता है नौ दशमलव आठ एक जूल। फिर वही एक जूल का मान अगर पूछता है तो दस पावर सात अर्ग या उसी को डाइन, अर्ग या डाइन में ऊर्जा का मात्रक डाइन में भी नापा जाता है, जो सी एस सी एस प्रणाली का मात्रक होता है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा ये एक हार्स पावर घंटा बराबर कितना होता है, तो two point seven into ten to power five kilometre.
साथ ही साथ मैं बता दूँ एक किलो वाट घंटा और कितना होता है, तीन दशमलव छः गुणे दस पावर छः जूल या तीन दशमलव छः गुणे दस पावर पाँच किलोग्राम मीटर होता है। वहीं एक किलो एक किलो कैलोरी की बात किया जाए ऊर्जा की यूनिट में तो मैं बता दूँ four point two seven into ten power two kilometre, kilogram metre. तो साथियों मैं बता दूं इस लिस्ट को आप लोग याद कर लीजिएगा, क्योंकि इस लिस्ट से आपको एक ना एक क्वेश्चन आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मिल सकते हैं, क्योंकि बहुत ही मेहनत से आपके सामने मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, बहुत ही मेहनत से इस नोट्स को तैयार करके आपके सामने प्रकट किया जा रहा है इस लॉकडाउन के सीजन में। मैं चाहूँगा, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग भी अच्छे से लॉकडाउन में तैयारी में लगे रहिए, आप लोग भी स्टडी करते रहिए और आपका भी टाइम आसानी से पास हो जाएगा। यदि आपका टाइम पास नहीं रहा तो आप लोग किताबों से थोड़ा दूरियां जो बढ़ी हुई हैं किताबों से नज़दीकियां कर लीजिए, ज़ाहिर सी बात है कि आप आसानी से आपका टाइम कट जाएगा। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि कोरोना जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इस महामारी से बचने के लिए आप अपने टाइम को यूटिलाइज करने के लिए सुबह शाम आप योगा प्राणायाम कर सकते हैं, जिससे आपकी टाइम भी बढ़ जाएगा और आपकी डेली एक्टिविटी भी बहुत ही अच्छी रहेगी। तो मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग अपने घरों में रहिए और जैसा कि हमारे सरकार द्वारा निर्देश दिया जा रहा है कि हम लोग अपने घर में रहें, तो आप लोग भी घर में ही रहें और सारे लोग स्टडी करते रहें, स्टडी अपनी जारी रखें और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। तो ये देखते हैं हमारी अगली टॉपिक क्या है। ये तो ऊर्जा की कहानी थी, अब हम आते हैं पावर की कहानी। जी हाँ, पावर शक्ति, शक्ति जनन, जो हमारा Power Generation होता है, तो पावर की परिभाषा क्या होती है उसके बारे में बताना चाहूँगा। तो पावर जिसमें देख रहे हैं लास्ट में आर है, लास्ट में क्या है आर, आर मतलब र यानी कि दर, दर यानी कि कार्य करने की जो दर होती है उसी को क्या कहते हैं, शक्ति कहते हैं। शक्ति को आसानी से याद करने का तरीका ये है कि इसमें पावर में आर है, पावर में क्या है आर है, और आर में ट्रिक बता रहा हूँ, आर का मतलब र यानी कि क्या दर, यानी कि दर, और दर मतलब क्या कार्य, इसमें भी कार्य में र आ रहा है और द में भी क्या हो रहा है र आ रहा है, इसलिए बहुत लोग कंफ्यूज हो रहते हैं कार्य करने की क्षमता या कार्य करने की दर। तो जब दर की बात किया जाएगा तो शक्ति होगा, जब क्षमता की बात किया जाएगा तो ऊर्जा होगा। आप लोग भूलिएगा मत, और इस अगर भूल जाते हैं तो इस हमारे इस ट्रिक को याद रखिएगा। मैं बता दूं ओनली और ओनली है ना, ओनली study circle 360 में टेक्निकल के क्षेत्र में आपको ट्रिक के द्वारा भी पढ़ाया जा रहा है। तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियोज को वॉच नहीं किया है तो वहाँ पे मैं बता दूं कि आईटीआई की बेसिक जो चैप्टर्स हैं सेल और बैटरी तक करा दिए गए हैं। साथ ही साथ इधर हम आ गए हैं पूरी टीडीपी ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन की पूरी पूरी थ्योरी की क्लास खत्म हो गई है। और उसके साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा टीडीपी की अब हम लेके आने वाले हैं एक महा सीरीज, ऑब्जेक्टिव की महा सीरीज लेके आने वाले हैं, उसको भी एक एक वीडियो और एक एक पीडीएफ आपको रोजाना डेली बाय डेली मिलता रहेगा और साथ ही साथ power plant की भी क्लासेस लगातार चलती रहेंगी। तो साथियों हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे YouTube channel study circle 360 के माध्यम से आप लोग जुड़े रहिए और इस वीडियो को पूरे, पूरी तरह से शेयर करने में हमारी मदद कीजिए और लास्ट तक हमारे वीडियो को जरूर वॉच कीजिए। तो आइए देखते हैं, मैं बता दूं कि आपको शक्ति और ऊर्जा में अंतर मैं बता दूं कि जब ऊर्जा की बात किया जाएगा तो क्षमता पे आप आएंगे, जब शक्ति की बात किया जाएगा तो उसे इंग्लिश वर्जन आप पावर देख सकते हैं, पावर में आर होता है और आर का मतलब र यानी कि दर, यानी कि दर, और दर मतलब क्या, कार्य, यानी कि कार्य करने की जब दर की बात करेगा तो वो हो जाएगा आपका क्या, शक्ति, यानी कि पी बराबर डब्ल्यू बाई टी, यानी कि कार्य करने की दर पी बराबर डब्ल्यू बाई टी, इसी को शक्ति कहा जाता है। हम यह भी कह सकते हैं कि प्रति इकाई समय में, जी हाँ, प्रति इकाई समय में, एकांक समय में जो की प्रयोग किया गया जो ऊर्जा होता है या प्रयोग की गई जो कार्य होती है उसी को शक्ति का नाम दिया जाता है। तो इसका फार्मूला होता है पी बराबर डब्ल्यू बाई टी, यानी कि कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। इसका भी मात्रक होता है किलोग्राम मीटर पर मीटर, किलोग्राम मीटर पर मिनट या हार्स पावर इसका भी मात्रक होता है। साथ ही साथ इसका मात्रक किलोवाट या किलो वोल्ट एम्पियर भी इलेक्ट्रिक पावर की बात किया जाए, इलेक्ट्रिक पावर की बात किया जाए, बार बार पूछा जाता है कि इलेक्ट्रिक विद्युत शक्ति की मात्रा क्या होता है, तो kilo volt, kilo volt ampere या किलो वाट होता है। वहीं अगर देखा जाए एक एच पी बराबर कितना होता है, पैंतालीस सौ किलोग्राम मीटर पर मिनट होता है। साथ ही साथ उसको अगर कन्वर्ट किया जाए किलो वाट में तो दे, आप देखेंगे कि हमारे जो इंडियन प्रणाली है वहाँ पे एक एचपी को माना जाता है सात सौ पैंतीस पॉइंट फाइव वाट या तिरपन पॉइंट तिहत्तर पॉइंट फाइव वाट या जूल पर सेकेंड। इसका मात्रक आप लोग देख सकते हैं कि पावर का मात्रक जूल पर सेकेंड भी होता है। ये देख सकते हैं बार बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक मेगावाट बराबर कितना होता है, तो एक मेगावाट बराबर दस पे पावर छः वाट। ये भी कहीं ना कहीं आप लोग नोट कर लीजिएगा। और मैं बता दूं कि ओनली वन और ओनली study circle 360 के माध्यम से जो वीडियो प्रोवाइड करा रही है उस वीडियो का आपको पीडीएफ बखूबी हमारे लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपने हमारे telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे वहाँ पर भी आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा, जो भी चीज़ें होंगी वहाँ पे आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अब आइए देखते हैं विद्युत शक्ति उत्पादन के लिए कच्चा माल। जी हाँ, विद्युत शक्ति के उत्पादन के लिए कच्चा माल प्राकृतिक ऊर्जा है जो कई प्राकृतिक स्रोतों के विभिन्न रूपों से उपलब्ध की जाती है, जैसे कि कोयला के विद्यमान रासायनिक ऊर्जा। जी हाँ, कह रहा है कि विद्युत शक्ति को पैदा करने के लिए कच्चा माल और प्राकृतिक ऊर्जा जो कई प्राकृतिक स्रोतों से विभिन्न रूपों में उपलब्ध की जा सकती है, जैसे कि प्राकृतिक कोयले में विद्यमान रासायनिक ऊर्जा के द्वारा विद्युत शक्ति का उत्पादन कराया जा सकता है। तो आइए चलते हैं अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। मैं बता दूं कि विद्युत शक्ति उत्पादन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जी हाँ, विद्युत शक्ति उत्पादन के लिए हम जानते हैं ऊर्जा की आवश्यकता होती है और ऊर्जा मुख्यतः दो प्रकार की होती है। कितनी प्रकार की? ऊर्जा मुख्यतः दो प्रकार की होती है। यदि आप power plant की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यह बेहद जानना जरूरी है कि जो ऊर्जा होती है वो कितने प्रकार की होती है, क्योंकि मैं बता दूं power plant की बेसिक इन्फॉर्मेशन ये दी जा रही है आपकी study circle 300 साठ के चैनल के माध्यम से कि power plant की जो बेसिक चीज़ें होती हैं उनके बारे में हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ। तो मैं बता दूं कि विद्युत शक्ति को पैदा करने के लिए, उत्पादन करने के लिए हमें पता है कि कोई भी काम करने के लिए ऊर्जा चाहिए। तो मैं बता दूं कि विद्युत शक्ति पैदा करने के लिए भी ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है और ऊर्जा जनरली दो भागों में ऊर्जा को बांटा गया है। एक बांटा गया है परंपरागत ऊर्जा और एक बांटा गया है गैर परंपरागत ऊर्जा। जी हाँ साथियों, एक होता है हमारा गैर परंपरागत ऊर्जा और एक होता है परंपरागत ऊर्जा। तो मैं बता दूं कि तो साथियों मैं बता दूं कि सोर्स ऑफ एनर्जी आपको बता दिया गया कि जो सोर्स ऑफ एनर्जी है वो दो टाइप्स के होते हैं, गैर परंपरागत ऊर्जा और परंपरागत ऊर्जा, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स और कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स। तो मैं बता दूं जो परंपरागत ऊर्जा है वो खत्म होने के कगार पे है, जिसकी मात्रा सीमित है, और वही गैर परंपरागत ऊर्जा जो है उसकी मात्रा क्या है, असीमित मात्रा में है। जी हाँ, गैर परंपरागत जो ऊर्जा है वो असीमित मात्रा में है और परंपरागत ऊर्जा जो है वो क्या है आपका सीमित मात्रा में है, यानी कि जो खत्म होने के कगार पर है वो परंपरागत ऊर्जा है और जो खत्म होने के कगार पर नहीं है, जो रिन्यूएबल यानी कि जिसको हम फिर से बना सकते हैं वो हमारा गैर परंपरागत ऊर्जा है, और जो फिर से हम बना नहीं सकते हैं वो हमारा क्या है, परंपरागत ऊर्जा है। तो अब जैसा कि देख सकते हैं गैर परंपरागत ऊर्जा में जियोथर्मल एनर्जी आता है, हाइड्रोथर्मल एनर्जी आता है, विंड एनर्जी आता है, सोलर एनर्जी आता है, बायोगैस आता है और टाइडल, ये सारे क्या हैं, गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन में बार बार पूछा जाता है कि निम्न में से गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं। वहीं अगर परंपरागत ऊर्जा की बात की जाए तो परंपरागत ऊर्जा में कोयला आता है, नेचुरल गैस और नेचुरल तेल आते हैं, वही न्यूक्लियर एनर्जी जो खत्म होने के कगार पे हैं वो परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत आते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे इस चार्ट शीट में, मैं चार्ट शीट के माध्यम से आपको बता दिया कि जो हमारे परंपरागत ऊर्जा है वो नॉन रिन्यूएबल है, यानी कि उसको हम फिर से बना नहीं सकते हैं, बट वहीं गैर परंपरागत ऊर्जा को रिन्यूएबल एनर्जी यानी कि इसको हम फिर से पुनः बना सकते हैं, पुनः रीयूज कर सकते हैं, पुनः इसका रिसाइकलिंग कर सकते हैं, वो गैर परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत आता है। तो आप लोग ये आप लोगों को मुझे पूर्ण विश्वास है कि सोर्स ऑफ एनर्जी यानी कि पावर जनरेशन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है और ऊर्जा दो प्रकार से दो प्रकार से उससे प्रकारों में उसको बांटा गया है। तो मैंने बताया कि नॉन कन्वेंशनल एनर्जी और कन्वेंशनल एनर्जी में क्या अंतर होता है, क्या उसके उदाहरण है, उनके बारे में हमको हमने आपको बताया। कुछ मैं बता दूं, कुछ नोटेड पॉइंट मैंने लिखा है उसके बारे में भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि नोट विद्युत शक्ति उत्पादन के लिए, जी हाँ, विद्युत शक्ति उत्पादन के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है, हम सभी जानते हैं, और ऊर्जा हमें ईंधन जलाने पर प्राप्त होता है। जी हाँ, हमें पता है कि जो विद्युत शक्ति उत्पादन के लिए ऊर्जा की तो आवश्यकता होती ही होती है, लेकिन ऊर्जा हमें कहाँ से मिलता है, ईंधन जलाने पर। कोई ना कोई फ्यूल फ्यूल जब जलाएंगे तब हमें जाके ऊर्जा प्राप्त होगा। और ईंधन को सामान्यतः दो प्रकार से, ईंधन को भी जो हमारी ईंधन है, जो हमारे फ्यूल है, फ्यूल को भी दो प्रकार से बांटा गया है। जी हाँ साथियों, फ्यूल को भी दो प्रकार से बांटा गया है। एक है हमारा प्राप्यता के अनुसार पे और एक है भौतिक अवस्था के आधार पे। तो पहले मैं जानता हूँ कि प्राप्यता के आधार पे क्या होता है हमारे जो प्राइमरी और सेकेंडरी, तो इसमें भी दो प्रकार से होते हैं। जो हमारी पहली कंडीशन है इसमें भी प्राइमरी और सेकेंडरी होते हैं। तो प्राइमरी वाले कहते हैं कि हम कि इस वर्ग के सभी जो फ्यूल होते हैं, जी हाँ, प्राप्यता के प्राइमरी जो हमारे पार्ट हैं इसमें जो हमारे फ्यूल होते हैं वो प्राकृतिक रूप से प्राप्त किए जाते हैं, जैसे कि कोयला, पेट्रोलियम, गैस, ये सारे हमारे क्या है प्राप्यता यानी कि प्राकृतिक के प्राइमरी सोर्स हैं, जो ईंधन के प्राकृतिक स्रोत हैं। वहीं अगर सेकेंडरी की बात की जाए तो ये प्राकृतिक पदार्थों का यूज करके, जी हाँ, प्राकृतिक पदार्थों का यूज करके जो कृत्रिम रूप से बनाए जाते हैं वो हमारे दूसरे होते हैं सेकेंडरी टाइप के फ्यूल होते हैं। जैसे कि आप एग्जांपल में देख सकते हैं चूड़ित कोल और जल गैस। तो साथियों मैं बता आगे बताऊंगा कि जल गैस क्या होता है और चूड़ित कोल तो आप जान कोयला जानते हैं, तो कोयले को बड़े बड़े टुकड़े होते हैं, उसको क्या कि पाउडर के रूप में मिक्स कर दिया जाता है, तो वो हमारे प्राकृतिक कोयले को तोड़ करके कृत्रिम रूप में बनाया गया जो फ्यूल होता है उसी को चूड़ित कोल के रूप में हम जानते हैं। तो आइए चलते हैं इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। हमें पूरी उम्मीद है ये कहानी बहुत ही अच्छी लग रही होगी, क्योंकि ये कहानी बहुत ही बेसिक से बनाया गया है और जब तक आपका basic concept क्लियर नहीं होगा तब तक आप power plant को पूरी पूर्ण रूप से समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि power plant की बहुत ही लंबी चौड़ी कहानी है। इस कहानी को मैं समझाने के लिए पहले लंबी चौड़ी कहानी को समझने के लिए पहले छोटे छोटे basic concept जानना बेहद जरूरी है। इसलिए मेरी ये पहली वीडियो होगी power plant की। और power plant की वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छा लगा तो जरूर आप एक, एक लाइक और एक शेयर और एक कमेंट जरूर कीजिएगा। और साथ ही साथ आपके कमेंट का हमें बेसब्री से बहुत ज़्यादा इंतजार रहता है, तो जरूर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो एक लाइक तो बनता है। तो आइए देखते हैं हम अपने अगली कहानी हमारी क्या है। तो basic on the basis of physical condition, जी हाँ, फिजिकल कंडीशन के आधार पे जो हमारी फ्यूल होती है वो कितने प्रकार से बांटा गया है, तो मैं बता दूं उसको भी तीन भागों में बांटा गया। उसको कितने भागों में, तीन भागों में बांटा गया। फिजिकल यानी कि भौतिक अवस्था के आधार पर पहला होता है सॉलिड फ्यूल, दूसरा होता है लिक्विड फ्यूल और तीसरा होता है गैस फ्यूल, यानी कि ठोस ईंधन, द्रवीय ईंधन और गैसीय ईंधन। तो ठोस ईंधन में कौन कौन से आते हैं, तो हमारे आते हैं कोयला और कोक। तो मैं बता दूं साथियों, इसके बारे में भी मैं वीडियो के अंत में जरूर बताऊंगा कि कोयला और कोक में क्या अंतर है, ये जरूर बेहद जानना बेहद जरूरी है। आप लोग जानते होंगे कोयला और कोक लगभग लगभग एक ही होते हैं, बट ये एक नहीं है, थोड़ा सा ये डिफरेंट है, इनके बारे में बताऊंगा। लेकिन ये सॉलिड फ्यूल के अंतर्गत दोनों आते हैं। फिर अगला हमारा है लिक्विड फ्यूल, जैसे कि डीजल, पेट्रोल, मिट्टी का तेल इत्यादि, ये सब का है लिक्विड फ्यूल के अंतर्गत आते हैं। तीसरा हमारा है गैस फ्यूल, जैसे कि natural gas, blast furnace, hydrogen gas, lithium gas, ये सारे क्या हैं फ्यूल गैस फ्यूल के अंतर्गत आते हैं। तो ये मैंने बताया कि फिजिकल कंडीशन के आधार पे जो हमारे फ्यूल होते हैं उनको निम्न तीन प्रकार से बांटा गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं कोयला, डीजल, पेट्रोल, नेचुरल गैस, ये सारे क्या हैं फिजिकल कंडीशन के आधार पर हमारे फ्यूल हैं। तो आइए चलते हैं आगे, हम बता दें कुछ महत्वपूर्ण बातें जो हमारी power plant यानी कि विद्युत शक्ति संयंत्र के रिलेटेड हैं, जो वो आपको जानना बेहद ज़रूरी है, जो वन लाइनर में मैंने लिख रखा है और उसके इसको मैं पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ आपको बताने की कोशिश करूंगा, क्योंकि यहाँ पे मैं बता दूं जनरली वन लाइनर क्वेश्चन अगर आप पुटअप करते हैं तो मैं बता दूं आपको कि आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आसानी से हल कर ले जाएंगे। तो मैं बता दूं सामान्यतः जो पेट्रोल होता है वो साफ होता है, जो हमारा सामान्यतः जो हमारा पेट्रोल अगर साफ होता है तो हल्का पीला और उड़नशील द्रव ईंधन होता है। जी हाँ, हम जानते हैं जो पेट्रोल होता है वो उड़नशील द्रव ईंधन है, अगर थोड़ा सा भी वायु के संपर्क में आता है तो वो फ्यूल खत्म होते जाता है बिना जले हुए। अब मैं बता दूं कि अगर शुद्ध आपके पास साफ फ्यूल है, पेट्रोल है, तो हल्का पीला रंग का होता है। कभी कभार आप देखते होंगे कि कहीं जगह पेट्रोल पंप पे जाते हैं, बाय the way आप डिब्बे में किसी भरवाते हैं तो आप उसे देखते होंगे उसका रंग क्या होता है, पीला होता है। और ये पेट्रोल जो होता है बहुत ही ज्वलनशील, बहुत ही अत्यधिक ज्वलनशील भी होता है। और साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि जो पेट्रोल होता है, पेट्रोल में दो चीज़ों से मिलकर बनाया गया होता है, उसमें पचासी परसेंट कार्बन और पंद्रह परसेंट हाइड्रोजन की मात्रा होती है। जी हाँ साथियों, जो पेट्रोल होता है, पेट्रोल को जानना बेहद जरूरी है कि पेट्रोल में कौन कौन से मिश्रण से मिलकर बना होता है। तो मैं बता दूं कि वो दो मिश्रण से बनकर बना होता है, पचासी परसेंट कार्बन और पंद्रह परसेंट हाइड्रोजन से मिलकर बना होता है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा वहीं डीजल की बात की जाए तो डीजल में तीन चार प्रकार के मिश्रण से बनाया गया होता है। पचासी से अट्ठासी परसेंट कार्बन होता है, वहीं दस से पाँच परसेंट हाइड्रोजन और दो परसेंट गंधक अम्ल और ऑक्सीजन और नाइट्रोजन की दो परसेंट मात्रा होती है। कुल मिला जुला के हंड्रेड परसेंट डीजल की मात्रा में अगर देखा जाए तो तीन चार प्रकार के क्या कि फ्यूल मिलकर मिलकर फ्यूल मिलकर बनाए गए होते हैं। तो ये होगा हमारा डीजल। और डीजल एक खनिज तेल है, खनिज तेल की आसवन क्रिया के अंतर्गत, जी हाँ, डीजल भी एक प्रकार का खनिज तेल है और ये on the basis of physical fuel के आधार पे आते हैं। मैंने बताया ठोस, द्रव, गैस, तीन प्रकार के फिजिकल भौतिक रूप से गैस को जो हमारे ईंधन को बांटा गया है। अब मैं बताना चाहूँगा कि जो डीजल है उसको 170 से एक सौ डेढ़ सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर आसवन क्रिया के अंतर्गत उसको प्राप्त किया है। जी हाँ, जब खनिज तेल को खन कर निकाल लिया जाता है तो उस खनिज तेल को जब डेढ़ सौ डिग्री सेंटीग्रेड या एक सौ सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पे गर्म करके आसवन विधि द्वारा डीजल को प्राप्त किया जाता है। साथ ही साथ मैं बता दूं कि जो नेचुरल गैस होता है, ये भी आपसे बार बार पूछा जाता है कि नेचुरल गैस में किन किन गैसों का मिश्रण होता है। तो जनरली मैं बता दूं प्रोपेन, ब्यूटेन के गैसों का मिश्रण नेचुरल गैसों में पाया जाता है। और साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा जो जल गैस होता है, मैं पिछले अभी कुछ टाइम पहले मैं बताया कि जल गैस क्या होता है। तो जल गैस लगभग प्रोड्यूस गैस की भांति होता है। इसमें प्रमुख क्या होता है तो सी, कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, तीन प्रकार के इसमें मिश्रण होते हैं, वो इन तीनों के मिश्रण से जल गैस का निर्माण होता है। तो आइए चलते हैं इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं और इस कहानी में क्या है आगे और कुछ खास, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक इस वीडियो को देखने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही मेहनत से आपके सामने प्रेजेंट किया जा रहा है, बहुत ही मेहनत से आपके सामने लाया जा रहा है। तो मैं बता दूँ कुछ महत्वपूर्ण बातें और भी बच गई हैं, उसके बारे में बताऊँगा। ये जो power plant engineering की विद्युत शक्ति संयंत्र है, इसकी बेसिक जो कॉन्सेप्ट है उसकी ये वीडियो चलाई जा रही है। तो मैं बता दूं लिग्नाइट, जी हाँ, लिग्नाइट भी एक प्रकार का फ्यूल ही होता है, एक प्रकार का ठोस ईंधन होता है जिसका कैलोरीफिक वैल्यू कितना होता है, पाँच हज़ार किलो कैलोरी पर किलोग्राम होता है। जी हाँ, एक किलो एक किलोग्राम में पाँच हज़ार किलो कैलोरी की मात्रा होती है लिग्नाइट का कैलोरीफिक वैल्यू। जी हाँ आप साथियों, ये बार बार पूछा जाता है कि किसी भी तत्व, किसी भी ईंधन का क्या है कि आपको कैलोरीफिक वैल्यू कितना होता है, तो ये आपको जानना बेहद जरूरी है। तो मैं बता दूं लिग्नाइट का पाँच हज़ार किलो कैलोरी पर किलोग्राम होता है। वहीं बिटुमिन कोयला के देखा जाए तो छिहत्तर सौ किलो कैलोरी पर पर किलोग्राम होता है। साथ ही साथ अगर एंथ्रेसाइट, जी हाँ, एंथ्रेसाइट बहुत ही जाना माना फ्यूल ईंधन है, ठोस ईंधन है, इसका बार बार पूछा जाता है कि इसकी कितनी मात्रा होती है, इसकी कैलोरीफिक वैल्यू कितनी होती है। तो मैं बता दूं कि पचासी सौ किलो कैलोरी पर किलोग्राम की मात्रा एंथ्रेसाइट की होती है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि एंथ्रेसाइट में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और अदर जो होते हैं आईएस पाँच परसेंट तक मिलकर बनाए जाते हैं। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि प्राकृतिक गैस जो होता है उसका जो कैलोरीफिक वैल्यू होता है 520 किलो कैलोरी पर किलोग्राम होता है। जैसा कि आप डीजल और पेट्रोल का भी देख सकते हैं कि डीजल का ग्यारह हज़ार तो वहीं पेट्रोल का ग्यारह हज़ार एक सौ दस किलो कैलोरी पर किलोग्राम होता है। जी हाँ, एक किलोग्राम अगर ईंधन ले रहे हैं पेट्रोल तो उसमें ग्यारह हज़ार एक सौ दस किलोग्राम की ईंधन हमें प्राप्त होता है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा भारत में प्रयोग किए जाने वाले कोयले में लो, जी हाँ, कोयले में लो सल्फर और हाई राख पाई जाती है। जी हाँ, कम मात्रा में सल्फर और हाई मात्रा में राख पाई जाती है। जो भारत में जो ज़्यादातर जो कोयले प्राप्त होती हैं उसमें दो प्रकार की ईंधन, दो प्रकार की मटेरियल ज़्यादा पाई जाती हैं। तो सबसे कम सल्फर होता है, ज़्यादा तो होता है उसमें राख पाई जाती है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि अर्थ के ऊपरी ऊपरी वातावरण में पहुंचने वाली जो सोलर एनर्जी होती है उसमें 80 परसेंट अल्ट्रावायलेट रे रे होती है। जी हाँ साथियों, यदि आप power plant की क्लासेस ले रहे हैं तो आपको जानना बेहद ज़रूरी है कि जो हमारा वातावरण है तो वातावरण में जो अल्ट्रावायलेट रे आती हैं उनमें कितनी मात्रा में अल्ट्रावायलेट रे होती हैं। तो मैं बता दूं 80 परसेंट मात्रा जो सोलर एनर्जी होती है उसमें 80 परसेंट अल्ट्रावायलेट रे होती हैं। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि बायोगैस संयंत्र के अंदर टेम्परेचर कितना होता है तो आपको जानना बेहद ज़रूरी है। तीस से 30 डिग्री से 35 डिग्री का तापमान होना चाहिए आपके बायोगैस संयंत्र, बायोगैस power plant के अंदर जो टेम्परेचर होता है 30 से 35 डिग्री होना चाहिए। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि जो बायोगैस का अपेक्षित घनत्व होता है 0.90 होता है। कितना होता है? 0.90 होता है। साथ ही साथ मैं बता दूंगा कि सबसे खराब गुणवत्ता वाला जो कोयला होता है वो पीट नामक कोयला होता है। जी हाँ, पीट कोयला आप लोग नाम सुने होंगे। तो जो पीट कोयला होता है वो पीटा हुआ कोयला होता है, यानी कि खराब कोयला होता है। सबसे खराब, सबसे घटिया किस्म का जो कोयला होता है वो पीट नामक होता है। और साथ ही साथ मैं बता दूं सबसे उच्च गुणवत्ता वाला जो कोयला होता है वो एंथ्रेसाइट होता है। जी हाँ साथियों, एंथ्रेसाइट का कैलोरीफिक वैल्यू कितना होता है? पचासी सौ किलो कैलोरी पर किलोग्राम होता है। तो मैं बता दूं कि इसका जो एंथ्रेसाइट जो होता है वो अधिक गुणवत्ता वाला हमारा कोयला होता है। आपसे पूछा जा सकता है कि सबसे खराब और सबसे बढ़िया कोयला कौन होता है, तो सबसे खराब पीट होता है और सबसे ज़्यादा अच्छा जो होता है वो एंथ्रेसाइट नामक कोयला होता है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा कि कोक में लगभग कार्बन की जो मात्रा होती है नब्बे परसेंट होती है। जी हाँ साथियों, कोक में आपसे पूछा जाता है कि कोक जो पदार्थ होता है, जो फ्यूल होता है, उसमें जो होता है कार्बन की मात्रा कितनी होती है, तो आप बताएंगे कि नाइन्टी परसेंट। वहीं साथ ही साथ देखा जाए लिग्नाइट में, जी हाँ लिग्नाइट में जो कार्बन की मात्रा होती है वो सड़सठ परसेंट होती है। जी हाँ साथियों, लिग्नाइट में कितनी मात्रा होती है? सड़सठ परसेंट मात्रा पाई जाती है। अब आइए चलते हैं आगे की, हम आगे की कहानी को आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि इस वीडियो को मैं इसी सीरीज़ में ख़त्म करना चाहूँगा। इस सीरीज़ में basic concept को ख़त्म करने के बाद मैं बता दूं कि आगे की कहानी कुछ ही बहुत ही ज़्यादा ट्विस्ट वाली होगी, बहुत ही रोचक होगी, क्योंकि power plant की कहानी बहुत ही लंबी चौड़ी है जिसमें आप बहुत ही डिटेल में जाना चाहेंगे। इसलिए मैं इस सीरीज को जल्द से जल्द इसी वीडियो में ख़त्म करना चाहूँगा, जो basic concept है इसी में ख़त्म करना चाहूँगा। तो साथ ही साथ मैं बता दूं कि study circle 360 के माध्यम से जुड़े हैं तो मैं बता दूं कि आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा जाते हैं। जब वीडियो पब्लिश होता है तो उस वीडियो के लिंक के डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ मिल जाएगा। <coughs> सॉरी, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारी मदद कीजिएगा। हमारा प्रयास आपका साथ इसी माध्यम के साथ हम लोग, आप लोग, हमारी पूरी टीम आपके साथ जुड़ी हुई है, तो आप लोग भी हमारे साथ जुड़े रहिए। तो आइए देखते हैं हमारी अगली कहानी क्या है। तो हमारी अगली कहानी है कि विभिन्न जो ऊर्जा स्रोत होते हैं उनमें क्या तुलना होती है, उसमें क्या कंपेयर कंपेयर अगर किया जाए गैर परंपरागत ऊर्जा और परंपरागत ऊर्जा जो खत्म होने वाला है, जिसको रीयूज कर सकते हैं, उन दोनों में क्या अंतर है, उस इस लिस्ट के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूँगा। तो मैं बता दूं कि जो परंपरागत ऊर्जा होता है, गैर परंपरागत ऊर्जा, वो प्राकृतिक स्थानीय वातावरण में मिलता है। वहीं अगर उसका स्रोत परंपरागत ऊर्जा का जाए देखा जाए तो स्टैटिक स्टॉक में पाया जाता है। अगर सप्लाई टाइम देखा जाए तो अनियत होता है, लेकिन इसका जो सप्लाई टाइम है वो क्या होता है परंपरागत ऊर्जा का, वो नियत होता है, फिक्स होता है। वहीं अगर प्लेस की बात की जाए तो इसका प्लेस निर्धारित होता है, लेकिन इसका प्लेस निर्धारित नहीं होता है।
अगर वहीं आपको गैर परंपरा परंपरागत ऊर्जा की कष्ट की बात देखा जाए तो इसका मूल्य कम होता है, लेकिन इसके मूल्य अगर देखा जाए तो कोयले की मूल्य जो होती है, कोयला जो होता है हमारा, वो परंपरागत ऊर्जा के अंतर्गत आता है। तो ये चीज़ें हमारी क्या है, महंगी होती हैं। अगर वहीं अगर सेफ्टी की बात किया जाए तो वो बहुत ही कम हानिकारक होता है, लेकिन अगर वहीं परंपरागत ऊर्जा की बात किया जाए तो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होता है, क्योंकि यदि आप कोयला को जलाते हैं तो वहाँ पर कार्बन की मात्रा अत्यधिक मात्रा में मिलेगी। साथ ही साथ अगर वहीं कार्य क्षेत्र देखा जाए तो इसे ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादा यूज किया जाता है और इसको शहरी क्षेत्र में ज़्यादा यूज किया जाता है परंपरागत ऊर्जा को। अगर इसे उदाहरण देखा जाए तो उदाहरण में मैं बता दूं, उदाहरण में मैं बता दूं कि गैर परंपरागत ऊर्जा में solar energy, wind energy, biogas energy आते हैं। अगर वहीं परंपरागत ऊर्जा की एग्जाम्पल की बात की जाए तो उसमें कोयला और नेचुरल गैस या तेल आते हैं। तो आपने देखा कि इस चार्ट के माध्यम से मैंने आपको तुलना करके बताया कि किसमें क्या घाटा, क्या मुनाफा है, कौन बढ़िया है, कौन खराब है, इसके इस लिस्ट के माध्यम से मैंने आपको बताया। यदि आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। तो आइए चलते हैं, अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं कि भारत में कुछ बड़े जल विद्युत power plant कहाँ कहाँ है, उनकी क्या स्थिति है, उसके बारे में आपको इस इस लिस्ट के माध्यम से बताना चाहूँगा। तो मैं बता दूँ, सबसे ज़्यादा जो पावर अधिक भारत में पैदा होता है तो आंध्र प्रदेश में होता है। और आंध्र प्रदेश की जो power plant है उसका नाम है श्री सेलाम। जी हाँ, श्री सेलाम नामक देख सकते हैं आप यहाँ पे बारह हज़ार मेगावाट की बिजली पैदा की जाती है। वहीं दूसरे नंबर पे भाखड़ा नंगल बांध आता है, तीसरे नंबर पे शरावती कर्नाटक आता है। वहीं आप देख सकते हैं कि हमारे यूपी में डाक पत्थर में देहरादून देहरादून में जो पड़ता है डाक पत्थर power plant, वहाँ पे तीन सौ पैंतीस तीन सौ पच्चीस मेगावाट की बिजली पैदा की जाती है। अगर वहीं उड़ीसा के हीराकुंड की बात की जाए तो वहाँ पे दो सौ पचहत्तर मेगावाट की बिजली पैदा की जाती है। तो आप देख सकते हैं कि उपरोक्त ये तीनों अतिरिक्त जो हैं, उसके अतिरिक्त भी यूपी के टिहरी टिहरी गढ़वाल या जिले के हिमाचल प्रदेश, पंजाब, जम्मू कश्मीर में जो एक एक जल विद्युत परियोजना के निर्माणाधीन power plant हैं। जी हाँ, इसके अलावा भी और भी power plant निर्माणाधीन हैं, इनके भी आगे रखा गया है, इनको भी आगे यूज किया जाएगा बिजली पैदा करने के लिए। तो इसको आप जरूर कहीं ना कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि बेहद जाना बहुत जरूरी है। ये चीज़ें आपको कहीं मिलेगा नहीं, ओनली और ओनली आपको study circle 360 के चैनल पर ही प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इसको कहीं ना कहीं नोट कर लीजिएगा। आपको जानना जरूरी है कि भाखड़ा नंगल बांध में कितनी कितनी अत्यधिक मात्रा में हमारे जो पावर जनरेशन होती है कितनी मात्रा में पैदा की जाती है। मैं बता दूं कि एक हज़ार मेगावाट की बिजली पैदा की जाती है भाखड़ा नंगल बांध, जो पंजाब पंजाब राज्य में स्थापित है। अगर वहीं सबसे ज़्यादा की बात किया है तो श्री सेलम आंध्र प्रदेश में जो पड़ता है वहाँ पे बारह सौ बारह सौ मेगावाट की बिजली पैदा की जाती है। तो आइए चलते हैं, अपनी ये कहानी को आगे बढ़ाते हैं। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन मैं चाहूँगा कि इस वीडियो को इसी में ख़त्म कर दिया जाए, इस सीरीज को।
अब मैं बता दूं क्लासिफिकेशन ऑफ power plant. जी हाँ, power plant को कई प्रकार से बांटा गया। तो मैं बता दूं कि प्रायोगिक आधार पर power plant जो होते हैं हमारे thermal, nuclear, solar, hydro, wind, tidal. तो मैं बता दूं ये सारे हमारे क्या है, प्रयोग के आधार पर, ऊर्जा के स्रोत के आधार पर हमारे power plant हैं। तो मैं बता दूं थर्मल power plant यानी कि उसमें ऊष्मा के का प्रयोग करके इस power plant में ऊष्मा का प्रयोग किया था, इसलिए इसका थर्मल power plant नाम रखा गया। यदि न्यूक्लियर की बात की जाए, एटॉमिक की बात की जाए, तो यहाँ पे न्यूक्लियर की टाइप नाभिकीय संलयन के आधार पर यहाँ पे ऊर्जा पैदा किया जाता है, तो इसको न्यूक्लियर power plant के नाम से जाना जाता है। यदि सोलर power plant की बात किया तो यहाँ पे सोलर एनर्जी के द्वारा बिजली पैदा किया जाता है, इसलिए इसको सोलर power plant के नाम से जाना जाता है। यदि वहीं रही बात हाइड्रो power plant की बात किया जाए तो वहाँ पे जब पानी की, पानी से, जल से आप बिजली जब पैदा करेंगे तो उसे हाइड्रो power plant के नाम से जाना जाता है। साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा हवा और टाइडल, आप जान सकते हैं कि हवा के माध्यम से यदि आप वायु के माध्यम से power plant के माध्यम से आप बिजली पैदा कर रहे हैं तो उसे वाई विंड power plant के नाम से जानेंगे। और साथ ही साथ अगर टाइडल power plant की बात किया जाए या यानी कि चक्रवात जो हमारे आते हैं उनसे भी हमारे क्या है कि बिजली पैदा किए जाते हैं। तो साथियों ये थे हमारे कुछ power plant प्रयोग की ऊर्जा के आधार पर power plant के कुछ नाम। इन्हीं पावर प्लांटों के बारे में हम आगे आगे के हमारे जो वीडियो होंगे इन्हीं के बारे में पूरा डिटेल, एक एक वीडियो पूरी डिटेल में रहेगी। इन सारे के बारे में डिटेल बताया जाएगा कि थर्मल power plant किस प्रकार काम कर सकता है, क्या उसकी basic concept होती है, क्या उसकी पूरी कहानी होती है, उस पूरी कहानी के बारे में हम जरूर अपनी अगली वीडियो में पूरी एक्सप्लेनेशन के साथ जानेंगे। तो आइए चलते हैं, देखते हैं हमारी उपयोगिता के आधार पर जो हमारे power plant होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है स्टेशनरी, दूसरा होता है लोकोमोटिव और तीसरा होता है मैरीन। तो मैं बता दूं इसका जो लेआउट होता है, इस लेआउट के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि प्राकृतिक प्राकृतिक पदार्थ की ऊर्जा की आवश्यकता होती है, उसके बाद मैकेनिकल एनर्जी लगती है, उसके मशीन लगाता है, उसके बाद जनरेटर लगता है, फिर लास्ट में हमें क्या मिलता है, इलेक्ट्रिक पावर मिलता है। जी हाँ, इस प्रकार विद्युत ऊर्जा के उत्पादन किया जाता है। तीन चार पाँच छः स्टेप में किया जाता है। इस सारे स्टेप को अब पूरी अगली कहानी हम जानेंगे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो कैसा लगा जरूर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और यदि आपको वीडियो study circle 360 की अच्छी लगती है, पसंद आती है, तब जरूर आप हमारे इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो साथियों मैं बता दूं कि यदि आपने हमारे पुराने वीडियो को नहीं देखा तो पुराने वीडियो को वॉच कीजिए। यदि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको चाहिए यूपी आर बिनर के, तो उसका भी वीडियो हमने क्या कि लगा रखा है, शूट कर रखा है, तो उसको भी आप देखिएगा जरूर। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।